हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope you all are fine. बच्चों, इंपॉर्टेंट Derivations Series का पार्ट 5 हम लोग देखने जा रहे हैं। इसमें जो है हम लोग वेव ऑप्टिक्स के डेरिवेशंस अभी देखेंगे। वेव ऑप्टिक्स में तीन इंपॉर्टेंट डेरिवेशंस हैं। पहला है आपका, अ, reflection, uh, reflection, uh, at a plane surface using Huygens wave theory. दूसरा रिफ्रैक्शन का डेरिवेशन है, दोनों ही इंपॉर्टेंट है। और तीसरा एनालिटिकल ट्रीटमेंट ऑफ बैंड, यानी position of, uh, bright and dark band at different location of the screen. तो ये अपने को अभी देखना है एक एक करके। तो वेव ऑप्टिक्स में सबसे पहला डेरिवेशन जो हमारा है वो है reflection of light wave using Huygens theory. ठीक है ना, हाइजेंस थ्योरी, हाइजेन की थ्योरी को यूज करके हम लोग रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट वेव्स को भी देखेंगे। ये आप लोगों को पता है कि बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है और इसमें समझने में दिक्कत होती है बच्चों को। और ये डेरिवेशन जो होता है बेसिकली कई मरतबा बोर्ड एग्जाम में आया है, रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन वाला पार्ट, दोनों में से एक तो कभी ना कभी पूछ ही लेता है पेपर में। तो मैं आपको सिंपल टेक्निक बताता हूँ इस डेरिवेशन को कैसे करते हैं। इस डेरिवेशन की जान इसके डायग्राम में है। अगर आपने ढंग से डायग्राम बना लिया मतलब डेरिवेशन आपने कर लिया, ठीक है ना। आइए मैं आपको समझाता हूँ। तो बेटा क्या करना है, सबसे पहले एक हम लोग सरफेस लेंगे, ठीक है, जो परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग सरफेस मान लिया मैंने, परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग सरफेस है। इसके बाद इसमें जो है हम लोग क्या कर रहे हैं बेटा, इसमें जो है ऐसे हम लोग एक प्लेन वेवफ्रंट को इंसिडेंट करवाएंगे। यहाँ पे एक प्लेन वेवफ्रंट यहाँ पर इंसिडेंट हो रहा है, तो प्लेन वेवफ्रंट इंसिडेंट होगा, प्लेन वेवफ्रंट इंसिडेंट हो रहा है यहाँ पे। अब क्या, अब इसको समझने की कोशिश करो कि जब ये प्लेन वेवफ्रंट यहाँ पर इंसिडेंट हो रहा है तो जब ये ए बी वाला पार्ट है, ये वाला वेवफ्रंट है, जब ये यहाँ पहुँचेगा, इस पोजीशन पे पहुँचेगा, तो ए पहले पहुँच जाएगा और बी को पहुँचने में टाइम लगेगा, है ना। तो बी कितना पीछे रहेगा, तो यहाँ सबसे पहले एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दो, ठीक है ना। मैं आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, अभी समझने का टाइम नहीं है, बस इसको याद रखो कि कैसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले आप लोग एक प्लेन वेवफ्रंट बना दो जो कि एक ऑब्लिक पोजीशन पे होगा। और अब क्या कर दो, ये वाला जो पॉइंट बना आपका, इसको सी पॉइंट बोल दो आप लोग। ये जो सी पॉइंट यहाँ पर बना है, यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दो, एक परपेंडिकुलर आपने ड्रॉप कर दिया, ठीक है। इस पॉइंट को डी बोल देना, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे पास है। तो ए वाला वेवफ्रंट तो सी पे पहुंच गया, बी जो है, जो बी पर था वो भी कहाँ पर है, वो डी पर ही है। बी पे था जो वो कहाँ है, वो डी पर ही पहुंचा है, ठीक है ना, ध्यान रखना है इसको।
अब जो है जैसे जैसे वो यहाँ पर ये आकर के ए सी पे जाके इंसिडेंट होता है, वैसे वैसे ये ऐसे अपनी वेवफ्रंट, स्फेरिकल वेवफ्रंट्स बनाने शुरू कर देता है। क्यों? क्योंकि वो बेसिकली एक पॉइंट है और रास्ते में आने वाला हर एक पॉइंट सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट करेगा, यही तो हाइजन ने कहा था। तो डी से वेवफ्रंट ई पे पहुंचेगा उतने टाइम में सी से ये ऊपर पहुंचेगा। तो क्या करने का, यहाँ पर एक आप एक आर्क बना दो, ठीक है। चलो तो क्या करो, एक वेवफ्रंट बनाओ स्लांटेड, फिर एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करो, फिर एक आर्क बना दो। उस आर्क को यहाँ पर इससे ज्वाइन कर दो, इसे ज्वाइन कर दिया। अब जैसे ही आपने इसको ज्वाइन किया, ये दोनों का जो कॉमन पॉइंट आपको नज़र आ रहा है, यहाँ से एक लाइन खींचो और इसी के पैरेलल और एक लाइन खींचो। बस समझ हो गया, बस यही करना था, यही हमारा डेरिवेशन है। यहाँ पर इसमें जो है हम लोग ने रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट को बना लिया, ठीक है। इस तरीके से ये काम करने वाला है। और यहाँ पर भी ये परपेंडिकुलर है क्योंकि ये टेंजेंट है, ये टेंजेंट है और ये रेडियस है। टेंजेंट और रेडियस परपेंडिकुलर होते हैं आपस में, तो ये 90 डिग्री का है, ठीक है। और एक बात याद रखना, जितना डी ई है, ये पॉइंट को आप एफ बोल दो तो उतना ही एफ सी है, जितना डी ई है उतना ही एफ सी है, क्योंकि जितने टाइम में डी से ई तक वेवफ्रंट पहुंचा उतने ही टाइम में सी से एफ तक चला गया, ठीक है ना, वेवफ्रंट हमारा, ठीक। तो बहुत बेसिक सा डेरिवेशन फिर बचा ये। अब ट्राइंगल जो है सी एफ ई ट्राइंगल देखो, triangle C F E, in triangle C F E and triangle C D E, ठीक है, ये इन ट्राइंगल्स में अब क्या है हमारे पास, अगर आप गौर से देखेंगे तो angle F equals to angle D होगा, ईच 90 डिग्री होगा। उसके बाद जो आपकी सी ई साइड है वो सी ई के बराबर आएगा। कौन सी साइड है ये? ये है कॉमन साइड। उसके बाद जो है यहाँ पर अगर आप गौर से देखेंगे तो हमारे पास जो डी ई है वो सी एफ के बराबर होगा, <coughs> क्योंकि दोनों डिस्टेंस है, दोनों में, दोनों एक ही मीडियम में है, दोनों सेम टाइम के लिए ट्रैवल किए हैं, स्पीड ऑफ लाइट सेम है, तो दोनों डी ई और सी एफ जो है वो डिस्टेंस है और डिस्टेंस स्पीड इनटू टाइम होता है, तो दोनों में लाइट की स्पीड और टाइम दोनों सेम है, तो इस तरीके से दोनों बराबर हो गए, ठीक है ना। तो दोनों ट्राइंगल जो है हमारे वो कॉन्ग्रेंट हो जाते हैं। ट्राइंगल कौन सा ट्राइंगल हमारा है, C F E is congruent to triangle E D C, ठीक है ना, C F E E D C के बराबर होगा by hypotenuse side theorem. Hypotenuse side theorem से दोनों के दोनों ट्राइंगल इक्वल हो जाते हैं। अगर दोनों ट्राइंगल बराबर हैं तो अब आगे की कहानी ध्यान से सुनना, मैं क्या बता रहा हूँ। यहाँ से बेटा क्या करना है अपने को, यहाँ से जो है इसको हटा दो, हाँ, यहाँ से मैं एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कर रहा हूँ, ये असल चीज़ है, ध्यान रखना।
ये इंसिडेंट वाली रे है तो ये एंगल आई होगा, कलर चेंज कर देता हूँ मैं, ये एंगल आई होगा और ये वाला एंगल जो है वो तो बेसिकली आर होगा। तो अगर आप गौर से देखेंगे तो ये जो ट्राई एंगल है इसमें ये आर है, तो ये वाला एंगल क्या बनेगा, 90 माइनस आर बनेगा, बिल्कुल, है ना। और बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पर अगर आप ड्रॉप करेंगे तो ये वाला जो आपका यहाँ पर है वो एंगल यहाँ पर क्या है, ये तो रिफ्लेक्टेड है, है ना। तो ये क्या हुआ, इंसिडेंट एंगल। तो अगर आप इसको ऐसे देखेंगे तो ये आई है तो ये 90 माइनस आई बनेगा। तो देयरफॉर बच्चों angle C is equals to angle E बोल सकते हैं आप। एंगल सी कितना है 90 माइनस आर, एंगल ई कितना है 90 माइनस आई, दोनों कैंसिल हो गया तो आर इक्वल्स टू आई बचा। यही तो आपका लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन है, है ना। लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन यही तो कहता है कि बेसिकली हमारे पास जो है वो आई और आर बराबर हो, ठीक है। चलो भाई हो गया पहला डेरिवेशन कंप्लीट। अब हम लोग फिर क्या करेंगे, दूसरे डेरिवेशन की तरफ जाएंगे। दूसरा डेरिवेशन हमारा क्या है, दूसरा डेरिवेशन है रिफ्रैक्शन का। तो रिफ्रैक्शन में भी ऐसे ही सिमिलर कुछ डायग्राम बनेगा, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट, क्योंकि उसमें वो दूसरे मीडियम में जाने वाला है। एक बात का बस ध्यान रखना कि इसमें जो आप, अ, इंसिडेंट प्लेन वेवफ्रंट बनाएंगे वो थोड़ा सा ज़्यादा स्लांटेड बनाना, तब जा कर के सही डायग्राम बन पाता है, वरना वो सही से बनता नहीं है डायग्राम, ठीक है। तो वही कहानी, यहाँ से यहाँ तक वेवफ्रंट बेसिकली चल करके आ रहा है। ए बी वाला वेवफ्रंट, ए वाला वेवफ्रंट पहले पहुँच गया सी पॉइंट पे, बी वाला पीछे है कि कहाँ पर है बी, तो यहाँ पर कहीं डी पर है। अब क्या होगा, अब जो है जितने टाइम में डी से ये ई पे पहुंचेगा, अब ये तो मीडियम नीचे तो ट्रांसपेरेंट है, तो सी से वेवफ्रंट नीचे की तरफ बनना शुरू हो जाएंगे, ऐसा है, ठीक है ना। तो नीचे की तरफ बनेंगे तो क्या करने का ट्रिक ये है कि आप क्या करो, ये डिस्टेंस डी ई जो है ना, इससे थोड़ा कम डिस्टेंस पर एक ऐसे आर्क बना दो। आर्क बन गया, फिर ई तक और यहाँ पर एक कोई पॉइंट होगा वहाँ तक वेव फ्रंट एक साथ पहुँचा, तो वेव एक साथ पहुँची, तो उन दो पॉइंट्स को मिलाओ। जैसे ही उन दो पॉइंट्स को आप मिलाते तो आपको मिलेगा नया वेव फ्रंट, ठीक है ना। तो इस तरीके से ये ऐसे और ये ऐसे ऐसे बनता है ये डायग्राम, ठीक है, क्लियर हो गया। चलो फिर ये एंगल 90 होगा, फिर से वही कहानी, angle is radius is perpendicular to tangent या tangent is perpendicular to the radius, ठीक है। चलो भाई ये भी क्लियर है। अब जो है, अब आपको यहाँ पर थोड़ा एंगल्स को समझना पड़ेगा। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये वाला जो एंगल है एंगल ऑफ इंसिडेंस है, तो ये वाला भी फिर वही होगा 90 माइनस आई करके, तो ये आई बनेगा, और ये एंगल आर है तो ये आर बनता है सिमिलरली। तो अगर मैं यहाँ पर साइन आई निकालूं अपॉन, सबसे पहले साइन आई निकालता हूँ, साइन आई क्या होगा ऊपर वाले ट्रायंगल में देखो, अपोजिट ये वाला डिस्टेंस क्या होगा V one into T, distance क्या होता है स्पीड इंटू टाइम, तो V one into T divided by अपोजिट अपॉन, हाँ आई का अपोजिट वी टी एडजेसेंट क्या है, सी ई है। एंड साइन आर अगर निकालेंगे तो साइन आर क्या होगा, अपोजिट क्या है आर का, आर का अपोजिट है मेरे पास सी एफ बोल दो उसको, सी एफ, सी एफ जो कि वी टू टी के बराबर होगा, डिस्टेंस है वो, है ना। टाइम जितने टाइम में डी यहाँ से यहाँ तक पहुँचा उतने टाइम में सी यहाँ से यहाँ तक पहुँचा, ऐसा है। और सी ई यानी, आ, एडजेसेंट साइड, ठीक है, हाइपोटेन्यूज सॉरी। तो देयरफॉर दोनों को डिवाइड करो, sine I upon sine R करेंगे तो आएगा V one T divide by C E into C E divided by V two T. T और टी क्या हो गया, कैंसिल हो गया, सी ई सी क्या हो गया, कैंसिल हो गया, तो V one upon V two बचा। Therefore sine I upon sine R is equal to V one upon V two is basically mu two upon mu one which is equivalent to mu two of one. तो ये आपका जो है बेसिक तौर पे ये आपको समझाया मैंने कि ऐसे ऐसे जो है आप क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। तो दोनों डेरिवेशन हमने देख लिए। तीसरा और आखिरी डेरिवेशन हम लोग देखते हैं वो है analytical treatment of interference bands, ठीक है ना। तो analytical treatment of interference bands, ठीक है ना, <coughs> इंटरफेरेंस बैंड्स का एनालिटिकल ट्रीटमेंट देखते हैं हम लोग। हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope you all are fine. बच्चों, अगर आप महाराष्ट्र बोर्ड की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो महाराष्ट्र बोर्ड, अ, की प्रिपरेशन को बूस्टअप करने के लिए ओसवाल पब्लिशर्स आपके लिए लाया है, अ, H S C sample papers की बुक। इस सैम्पल पेपर्स की बुक में आपको मिलेगा हर सब्जेक्ट का तीन-तीन sample paper with previous years question paper, जिससे आपको अपने प्रिपरेशन को बूस्ट करने में और उसको एक सही डायरेक्शन देने में हेल्प होगी, है ना। इसके जो सैम्पल पेपर्स हैं वो बिल्कुल वैसे ही है जैसे बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, लगभग सिमिलर क्वेश्चंस। तो अगर आप अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट करना चाहते हैं, अच्छा स्कोर करना चाहते हैं, तो, अ, ओसवाल पब्लिशर्स आपके लिए लाया है सैम्पल पेपर्स की बुक, उसको आप बाय कर सकते हैं। इसका बाइंग लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप इसको इस पर डिस्काउंट चाहिए तो आप मेरा Coupon Code भी यूज़ कर सकते हैं, AAMIR10। ओके, थैंक यू। आइए इसको देखते हैं। तो बेसिकली हमारे पास सबसे पहले एक स्क्रीन होगी, एक स्क्रीन है, हमारे पास दो सोर्सेज हैं, हमारे पास दो सोर्सेज हैं। इसको डायरेक्ट यहीं पे बनाता हूँ मैं। दो सोर्सेज हैं, एक सोर्स इधर है, एक सोर्स इधर है, एक सोर्स एस वन है, एक सोर्स एस टू है। दोनों सोर्स के सोर्स के बीच में डिस्टेंस कितना है, डी है। यहाँ पर कोई स्क्रीन रखी हुई है जो कि कैपिटल डी के डिस्टेंस पर है, कैपिटल डी के डिस्टेंस पर रखी है सोर्स से, और यहाँ से वेव्स निकलेंगी और किसी एक पॉइंट पर पहुँचेंगी। इस तरीके से हमारे पास वेव निकलेंगी और एक पॉइंट पर पहुंचेंगी, सेकेंड ऐसा है। तो यहाँ से भी वेव निकली और यहाँ से भी वेव निकली, ठीक है, क्लियर हो गया। इसके बाद आगे, आगे क्या है इसको देखिए, यहाँ से मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉप किया, ऐसे परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दिया, तो ये बेटा डिस्टेंस कितना है एस वन एस टू के बीच में, डी है। फिर यहाँ से एक और मैं परपेंडिकुलर ड्रॉप करता हूँ, ये सी है, इस पॉइंट को क्यू बोल देते हैं, इस पॉइंट को, अ, ए बोल देते हैं, फिर ये सी है और ये आपका क्या है यहाँ पर बी है। तो इस तरीके से अलग-अलग हम लोग ने नाम दे दिए, ठीक है। ये डिस्टेंस कितना होगा फिर डी बाई टू, क्योंकि आपने उसको परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाया है। हमको क्या करना है, पाथ डिफरेंस की कंडीशन लिखनी है for bright and dark band. अगर आप गौर से देखेंगे तो आपके पास ट्राइंगल कौन सा है, इन ट्राइंगल आप एस वन क्यू और एस वन क्यू और ए ट्राइंगल लेंगे, एस वन क्यू और ए ट्राइंगल लेंगे आप, ठीक है ना। तो अब इस ट्राइंगल की बात कर रहे हैं, एक सेकेंड, आप इस ट्राइंगल की बात कर रहे हैं, S one Q, S one Q और ए ट्राइंगल की बात कर रहे हैं, इस ट्राइंगल की बात कर रहे हैं। जब आप इस ट्राइंगल की बात कर रहे हैं बेटा, तो आप यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हैं, S one Q the whole square is equal to क्या होगा, S one A the whole square plus क्या होगा, Q A the whole square, ठीक है, क्लियर हो गया। एस वन ए क्या है, वो तो डी है, एस वन क्यू तो पता नहीं क्या है, पाथ डिफरेंस आएगा उससे, ये D square plus Q A कितना है, क्यू ए, आप एक चीज़ ध्यान रखना कि सी यानी सेंटर वाला पॉइंट जो है, जो कि सिमेट्रिकल पॉइंट है, वहाँ से क्यू तक का, क्यू कोई भी जनरल पॉइंट है, वहाँ से डिस्टेंस कितना है, एक्स मान लिया मैंने, तो पूरे एक्स डिस्टेंस में से अगर डी बाई टू निकाल देंगे तो आपको ए क्यू मिलेगा। तो ये है x minus D by two the whole square. I hope आपको यहाँ तक तो क्लियर होगा, ठीक है। इसको वन दे दीजिए। अब उसके बाद आप इस ट्राइंगल की बात करिए, कौन सा, अब आप ट्राइंगल की बात करिए एस टू क्यू और बी, इस ट्राइंगल की बात करते हैं हम लोग। बात समझ आई? चाहिए तो मैं कलर चेंज कर देता हूँ, एस टू क्यू और बी, इस ट्राइंगल की बात कर रहे हैं। तो पहले छोटे वाले ट्राइंगल में पाइथागोरस लगाया, अब बड़े वाले ट्राइंगल में पाइथागोरस लगाएँगे। अब बताइए क्या होगा, in triangle S two Q B, S two Q B triangle में क्या होगा, S two Q the whole square is equal to क्या होगा, ये हो जाएगा Q B the whole square plus क्या होगा, S two B the whole square. तो एस टू बी जो है, एस टू क्यू जो है वो तो मेरे को मालूम नहीं है, क्यू बी मुझे पता है, x plus D by two आएगा ये द होल स्क्वायर, और एस टू बी जो है वो डी है तो डी स्क्वायर, इसको टू दे दीजिए। एस वन मिल गया, टू मिल गया। अगर आप पूरे एस टू क्यू में से एस वन क्यू को माइनस कर देंगे तो यही पाथ डिफरेंस होगा, असल में पाथ डिफरेंस कहेंगे उसको। तो देयरफॉर, देयरफॉर मैं लिखता हूँ S two Q the whole square minus S one Q the whole square, two में से वन को माइनस कर रहा हूँ मैं, तो क्या मिलेगा यहाँ पर <coughs> एस टू क्यू क्या मिला, वो मिला x plus D by two the whole square plus D square minus ये क्या है x minus D by two the whole square minus D square. तो plus D square minus D square cancel हो गया, A plus B the whole square ये बनेगा x square plus two x D by two plus D square by four minus ये हो जाएगा x square A minus B the whole square A square minus two A B plus B square. ठीक है, चलो भाई अब ये ऐसा है तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, टू और टू कैंसिल हो गया तो हो जाएगा x D plus D square by four minus x square plus two और two cancel plus x D minus D square by four. ठीक है ना, तो ये दोनों कैंसिल हो गए, ये दोनों भी कैंसिल हो गए, तो बचा क्या, बचा टू एक्स डी। और इधर पे कैसे सॉल्व करेंगे वो बता देता हूँ मैं आपको। ये A square minus B square का फॉर्मूला बनेगा, तो ये बनेगा A plus B into A minus B S two Q minus S one Q. ठीक है, ऐसा है। अब ये S two Q minus S one Q जो है यही तो पाथ डिफरेंस है, बात समझ आई। तो ये बेसिकली यहाँ पर जो मिलेगा मुझे S two Q minus S one Q which is equal to, ये मल्टीप्लाई में था यहाँ पे, वहाँ जाके क्या हो जाएगा डिवाइड, तो S two Q plus S one Q. अगर आप गौर से देखेंगे तो ये एक्चुअली बहुत छोटा है डिस्टेंस, ये एग्जिस्टेंस बहुत छोटा है, तो S two Q, S two Q और एस वन क्यू ये दोनों बराबर है ऑलमोस्ट, किसके बराबर है, डी के बराबर है। तो ये हो जाएगा आपका two x D divided by two D, और ये होता है आपका क्या, पाथ डिफरेंस। तो टू और टू कैंसिल हो जाएगा और ये क्या बनेगा x D by capital D. This is the condition for path difference. ठीक है ना, तो ये पाथ डिफरेंस की बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन आपने लिख दी। अब यहाँ पर जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आता है कि ब्राइट बैंड के लिए क्या होगा और डार्क बैंड के लिए क्या होगा, तो वो भी यहाँ पे बता देता हूँ मैं आपको। ठीक है ना, तो ठीक है, तो इसको स्पेशल केसेस के तौर पे देख लेते हैं कि हमारे पास ब्राइट और डार्क की क्या कंडीशंस आ रही है। ठीक है, आइए समझते हैं इसको। तो स्पेशल केसेस, तो स्पेशल केस के तौर पे हम लोग ये देखेंगे इसके अंदर कि जो ब्राइट की कंडीशन है वो ये है कि for bright point, ब्राइट पॉइंट के लिए जो पाथ डिफरेंस होता है वो क्या होता है, even multiple of lambda by two. तो path difference is equals to होता क्या है वो in general X D by D, और उसको आप एन लैम्बडा लिख दो या two N times lambda by two लिख दो। तो two N times lambda by two लिख दो which is equals to N lambda. और for dark band, dark point के लिए क्या होगा, डार्क पॉइंट के लिए पाथ डिफरेंस की जो कंडीशन है वो बेसिकली वही होगी, X D by D is equals to ये होगा two N minus one lambda by two. और सी पॉइंट जो है सेंटर पॉइंट, जहाँ पर हमेशा पाथ डिफरेंस जीरो होगा, वो हमेशा ब्राइट होगा, याद रखना। बात समझ आई? तो इस तरीके से जो आपके बेसिक डेरिवेशंस थे वेव ऑप्टिक्स के, तीन इंपॉर्टेंट डेरिवेशन, तीनों में से कोई ना कोई ज़रूर आ सकता है। फ्रिंज विड्थ का एक्सप्रेशन याद करा देता हूँ। फ्रिंज विड्थ होती है lambda capital D by small D. अगर ये निकालने पूछा जाए तो कैसे निकालना, capital X is equals to distance of N plus one bright band minus distance of nth bright band, ऐसे करके निकालना उसको। बात समझ आई? यहाँ से एक्स का वैल्यू निकालना, तो उसको सब्सटीट्यूट करना। और ये फ्रिंज विड्थ है, ध्यान रखना, क्या ये फ्रिंज विड्थ है ये, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपको समझाया है मैंने। तो ऐसे ऐसे आप लोग इसको सॉल्व करेंगे। बाकी जो है हम लोग अगले सेशन में देखेंगे। अगला सेशन जो होगा वो नेक्स्ट टाइम मैं आपको समझाता हूँ। कल का एक दिन बचा हुआ है, उसमें हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पार्ट है और कौन सा भी मैं करवा सकता हूँ आपको, ठीक है ना। I hope आपकी हेल्प होगी इससे। अगर कोई डाउट हो, कोई कन्फ्यूजन हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए और अपने दोस्तों के साथ में इसको शेयर करिए ताकि हम, मैं हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की हेल्प कर पाएँ। Thank you.